आज फिर तमन्ना है, आज फिर मरने का इरादा, फिर जीने की
स्वागत है आप सभी का आज की इस न्यू वीडियो में। आज की इस वीडियो में आप लोग को ये ट्रेंडिंग रील्स बनाना सिखाने वाले हैं जो आप लोगों ने स्टार्टिंग में देखा। इस वीडियो में जो सॉन्ग है ये सॉन्ग इंस्टाग्राम रील्स पर काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है। वो आप लोग भी ऐसा वीडियो बनाना चाहते हैं तो वीडियो पर एंड तक बने रहिएगा, आप लोगों को आसान तरीके से सिखाने वाला हूँ। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो बनाने के लिए आप लोगों को सबसे पहले किसी भी एक वीपीएन को कनेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास वीपीएन नहीं है तो आप लोग वीपीएन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसको कनेक्ट कर लीजिएगा। वीपीएन कनेक्ट हो जाने के बाद आप लोगों को अपना कैपकट ऐप को ओपन कर लेना है। अगर कैपकट ऐप आपके पास नहीं है तो आप लोग कैपकट ऐप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा। Telegram channel link description box में आप लोग जाकर कैपकट ऐप को ईजिली डाउनलोड कर सकते हो। तो ओपन हो जाने के बाद आप लोग को यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपकी जो भी वीडियो क्लिप है आप लोग को उसको सिलेक्ट करके ऐड करना है। तो चलिए यहाँ पर मैं एक वीडियो को ऐड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने वीडियो को ऐड कर लिया है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस टाइप से है हमारा वीडियो। तो वीडियो ऐड हो जाने के बाद आप लोगों को सबसे पहले अपनी वीडियो में से ऑडियो को म्यूट करना है। तो यहाँ पर इस वॉल्यूम वाले ऑप्शन पर टैप कर दीजिएगा, इस वीडियो में से ऑडियो म्यूट हो जाएगी। फिर यहाँ पर सॉन्ग को ऐड करेंगे तो म्यूजिक वाले ऑप्शन पर टैप करना है, इस ट्रैक पर टैप करेंगे तो ये सॉन्ग वीडियो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमारा सॉन्ग ऐड हो चुका है। फिर यहाँ पर हम लोग उस वायरल वीडियो को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमारा वीडियो आ चुका है, इसकी वॉल्यूम को हम लोग म्यूट कर देंगे। फिर इसको हम लोग छोटा करके कुछ स्टेप से कोने में सेट कर लेंगे। फिर यहाँ पर हम लोग वीडियो को प्ले करके देखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग अपनी वीडियो में स्लो मोशन को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर जो मैंने वीडियो क्लिप को ऐड किया है उसमें पहले से ही स्लो मोशन ऐड है। अगर आपको अपने वीडियो में स्लो मोशन को ऐड करना है, अपनी वीडियो क्लिप पर टैप करना है, स्पीड वाले ऑप्शन पर टैप करेंगे। फिर यहाँ पर नॉर्मल पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोग को जीरो पॉइंट फोर एक्स पर अपनी वीडियो की स्पीड को रख लेना है, तो आपके वीडियो में स्लो मोशन ऐड हो जाएगा। यहाँ पर मैंने अपनी वीडियो में स्लो मोशन को ऐड नहीं किया है क्योंकि हमारे वीडियो में पहले से ही स्लो मोशन ऐड है। तो यहाँ पर आप लोग को वीडियो के स्टार्टिंग में आ जाना है। स्टार्टिंग में सॉन्ग में बीट दी हुई है, तो हम लोग अपने वीडियो को बीट के हिसाब से कट करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग सॉन्ग में देख सकते हो बीट अलग से दिखाई दे रही है, तो आप लोग बीट के हिसाब से अपनी वीडियो को कट कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं जल्दी से वीडियो को बीट के हिसाब से कट कर लेता हूँ। अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर जो भी नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में घंटी के प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हमारे इस चैनल पर इसी तरीके से ट्रेंडिंग रील्स ट्यूटोरियल आता रहता है। तो यहाँ पर मैंने वीडियो को बीट के हिसाब से कट कर लिया है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो।
आप लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग में आ जाना है। स्टार्टिंग से हम लोग अपनी वीडियो क्लिप्स में एनिमेशन को ऐड करेंगे। तो आप लोग को स्टार्टिंग वाली वीडियो क्लिप पर टैप करना है, फिर यहाँ से एनिमेशन पर टैप करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग को बहुत सारे एनिमेशन देखने को मिल जाएंगे, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। तो स्टार्टिंग के क्लिप में आप लोगों को जो सेकंड में एनिमेशन है इसको आप लोग को अप्लाई करके इसकी ड्यूरेशन को आप लोग को थोड़ा सा कम कर लेना है। फिर यहाँ से नेक्स्ट वीडियो क्लिप पर टैप करना है, इसमें भी आप लोग को सेकंड एनिमेशन को अप्लाई कर लेना है। तो स्टार्टिंग से आप लोगों को तीन या चार क्लिप्स में इसी एनिमेशन को अप्लाई कर लेना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जिस तरीके से मैं अप्लाई कर रहा हूँ, आप लोग भी इसी तरीके से अप्लाई कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमारे स्टार्टिंग की वीडियो क्लिप्स में एनिमेशन ऐड हो चुका है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। फिर यहाँ पर जो हम लोगों ने बीच में वीडियो को कट किया था, हम लोग उन क्लिप्स में एनिमेशन को ऐड करेंगे। तो आप लोग को एनिमेशन पर टैप करना है। यहाँ पर आप लोग को बहुत सारे एनिमेशन देखने को मिल जाएंगे। तो जो भी एनिमेशन आप लोग को पसंद आता है उस एनिमेशन को आप लोग अपनी वीडियो क्लिप पे अप्लाई कर लीजिएगा एंड ड्यूरेशन को आप लोग अपने हिसाब से कम ही रखिएगा। तो कुछ इस टाइप से आप लोगों को अपनी क्लिप्स में एनिमेशन को अप्लाई कर लेना है। फिर उसके बाद आप लोगों को वीडियो को स्टार्टिंग में आ जाना है। स्टार्टिंग में हम लोग डायमंड ब्लर इफेक्ट को अप्लाई करेंगे। आप लोग इस वीडियो में देख सकते हो स्टार्टिंग में डायमंड ब्लर इफेक्ट है। तो उसके लिए आप लोगों को इफेक्ट वाले ऑप्शन पर टैप करना है, वीडियो इफेक्ट पर टैप करेंगे। फिर यहाँ से ओपनिंग एंड क्लोजिंग पर टैप करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग को सेकंड में डायमंड ब्लर जूम इफेक्ट मिल जाएगा। इसको आप लोग को अपनी वीडियो में अप्लाई कर लेना है एंड इसकी ड्यूरेशन को आप लोग यहाँ पर कुछ इस टाइप से चार सेकंड तक रख लीजिएगा। फिर यहाँ से आप लोग को इस पर टैप करना है, एडजस्ट पर टैप करेंगे। इसकी स्पीड को आप लोग थोड़ा सा माइनस कर लीजिएगा। फिर यहाँ से आप लोग को डन कर देना है। फिर यहाँ पर आप लोग इस वीडियो में देख सकते हो टू सेकंड से एक इफेक्ट लगा है। तो यहाँ पर आप लोग को टू सेकंड पे आ जाना है। फिर आप लोग को वीडियो इफेक्ट पर टैप करना है। फिर यहाँ से आप लोग को ट्रेंडिंग वाले ऑप्शन में आना है। यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा ऊपर की ओर स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पर आप लोग को ये इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। इसको आप लोग को वीडियो में अप्लाई कर लेना है एंड इसकी ड्यूरेशन को आप लोग को चार सेकंड तक रख लेना है। तो यहाँ पर आपकी वीडियो में इफेक्ट ऐड हो जाएगा, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। फिर उसके बाद हम लोग अपनी वीडियो में व्हाइट फ्लैश इफेक्ट को ऐड करेंगे। तो सॉन्ग में चार सेकंड के बाद जगह जगह पे बीट आ रही है, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग व्हाइट फ्लैश इफेक्ट को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग को नाइट क्लब वाले ऑप्शन में आना है, थोड़ा सा ऊपर की ओर स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पर आप लोग को व्हाइट फ्लैश नाम से इफेक्ट मिल जाएगा। इसको वीडियो में अप्लाई कर लेना है एंड इसकी ड्यूरेशन को आप लोग को थोड़ा सा ही रखना है। स्पीड को आप लोग अपने हिसाब से रख लीजिएगा। तो यहाँ पर इस इफेक्ट को आप लोग को बीट के अकॉर्डिंग सेट करना है। तो यहाँ पर आप लोग कुछ इस टाइप से इसको कॉपी करके कुछ जगह जगह पे जहाँ पर बीट आ रही है वहाँ पर आप लोग को इसको अप्लाई कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैं जल्दी से इफेक्ट को अप्लाई कर लेता हूँ। तो यहाँ पर वीडियो में इफेक्ट अप्लाई हो चुका है। फिर यहाँ पर लास्ट में आप लोग इस वाटर मार्क को डिलीट कर देना है एंड सॉन्ग को वीडियो के हिसाब से रख लेना है।
फिर यहाँ पर मैं इस वीडियो को डिलीट कर देता हूँ। तो चलिए आपका वीडियो रेडी हो चुका है, आप लोग एक बार वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ।
आज फिर तमन्ना है, आज फिर मरने का इरादा है, आज फिर जीने।
फिर इस वीडियो को आप लोग को सेव करना है तो ऊपर की ओर एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पर टैप कर दीजिएगा तो आपका वीडियो सेव होने लगेगा। तो I hope guys आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में घंटी का प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.